आप सबका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैलंड में तो आज की वीडियो में हम लोग करने जारे हैं हम लोग कुछ MCQ करेंगे आर्मी अगनिवीर एससी जेडी और कंपेटिव चांश में इससे पहले जो हमारी वीडियो थी उसमें हमने जनर्राइस के को किया था और आज की वीडियो में हम करेंगे साइंस के 15 कोशन तो पिछली बार की वीडियो की तरह इस वीडियो को प्यार चलिए को शुरू करते हैं क्वेशन नमबर क्या है तो इसके जो आपके पास है और हम इसके राइट आंसर की बात करें का जो अटोमिक नमबर है वो होता है सिक्स अटोमिक नमबर ही शिक्स और अगर इसके अटोमिक मास की बात करो तो यह होता है 12 12 A M U 12 A M U इसका अटोमिक नमबर अटोमिक मास होता है और अटोमिक नमबर जो है वो होता है 6 ठीक है गाईस चले बढ़ते हैं अब अगले कोशन की तरफ तो next question is, what is the allotrop of carbon, carbon का allotrop क्या है, ठीक है जी, तो carbon के allotrop की तरफ बात करते हैं, तो इसमें option A is diamond, option B is lead, option C is coal, and option D is 11, ठीक है जी, 11, तो guys, what is the allotrop of carbon, इसका option A है, वो है diamond, option B, जो है, वो है lead, और option C है, coal, और option D is 11, तो guys, हम allotrop of carbon की अगर बात करें, तो allotrop of carbon जो है, allotrop of carbon, तीन तरह का आपके allotrop में देखने को मिलते हैं, एक होता है diamond, दूसरा होता है graphite, और तीसरा जो होता है, वो होता है, बक्त मिनिस्टर की तरफ जाएं तो यहां से answer हो जाएगा diamond, diamond is the correct answer of allotrop of carbon, तो चले हैं आगे बढ़ते हैं, question 3 की तरफ, one horsepower is equal to how many watts, कितने horsepower जो है वो, कितने watts के ब्रापर होता है, option A is 746 watts, option B is 980 watts, and option C is 1000 watts and option D is 550 watts, तो guys इसका जो right answer है, वो है 746 watts, ठीक है एक horsepower, 1 HP जो है वो प्राबर होता है, 740 watts, ठीक है guys, चलिए आजे बढ़ते हैं, next question is, what is the formula to find kinetic energy, kinetic energy निकानने का formula क्या है, इसको याद करते हैं, यहाँ पर options के अंदर गलती से 2 लिखा गया, this is not 2 exactly, यहाँ पर square रहा था, 1 by 2 mv square, जो है, वो kinetic energy का formula होता है, और mgh, जो होता है, यह potential energy का रहता है, ठीक है guys, तो mgh, जो है, वो किसका रहता है, potential energy का, तो यहाँ पर लिख लेते हैं, यह जो है, इसका right answer होगा है, 1 by 2 mv square, तो 1 by 1 upon 2 mv square जो है, उसका right answer रहेगा, और जो रहता है, यह रहता है, यह रहता है, potential energy का, इसका जी, potential energy, ठीक है guys, potential, potential energy, इसको याद रखेगा, potential energy का फार्म रहता है, mgh, mass, into gravity, into height, यह हम के तीन जीजियों जो होती है, वहाँ हम potential energy निकालते है, kinetic energy होता है, mass into velocity, भीड़पनेट का, जी, mass into velocity, तो option A is the correct answer, question number 4, यह बढ़ते हैं, के next question की तरफ, question number 5 is, question number 5 is, we get vitamin dash from lemon and orange, lemon और orange से, हम को कौन सा vitamin मिलता है, option A is vitamin D, option B is vitamin C, and option C is vitamin B, and option D is vitamin K, तो guys, यहाँ भी जैसे lemon और orange हो गया, यह कहना है, यह खटी चीज़े होती हैं, जैसे जो भी खटी चीज़ है, तो इसमें, आपको जो मिलता है, वो मिलता है, vitamin C, आपका राइटन से इसका हो जाएगा, vitamin C, ठीक है, जी, vitamin D की बात कि लोगे, यह दूप, जो है, वहाँ से मिलता है, ठीक है, इस तरीक के से, आगे बढ़ते हैं, next question की तरफ, the next question is, air is a, air क्या है, option A is mixture, option B is compound, option C is solution, या फल्योड, अब देखे, air compound, solution, solution, लेकिन आप देखो, mixture क्या होता है, mixture, mixture में, बहुत सारी चीज़े होती है, जैसे, आत और भी मिक्षर खाते हैं, में कितना कुछ होता है, ना मुंफली डाली होती है, और भी CME होती है, और भी कितना कुछ होता है, वैसी, air जो है, बहुत सारी gases का mixture है, compound नहीं है, it's a mixture, क्या होता है, mixture, air is a mixture, which is, air is a mixture, यह क्या है, mixture, जो ले आगे बढ़ते हैं, next question is, ठीक है गाइस, next question जो आपका है, वो है, what is the SI unit of resistance, resistance का SI unit क्या है, और option A is voltage, option B is watt, option C is pascal, option D is, तो गाइस जो resistance होता है, पहले बात आती है कि resistance क्या होता है, पहले बात आती है कि what is the resistance, तो resistance की आप बात करो, तो गाइस, जो resistance है, let me change the color, जो पार्ट है, resistance का होता है, रुकावट पैदा करना, resistance का मतलब होता है, जैसे current जो है flow कर रहा है, class क्या कर रहा है, इस िरीकर सी current जो है flow कर रहा है, जो भी metals होते हैं, उसके अपनी property होती है, हर एक चीज, जो आपने अंदर होने वाले changes को करती है मना करती है अब की जो वियरे भॉर्ट के इसमें के फ्लो वर भरॉर को कोले से रोकते है उसी को ढ़ा स्क्क भी है जैसे हम हीटर में करते हैं हम हीटर की तो बहुत जादा क्रोशली के और गोरधिंटिस कहीं इसट भी होगा तो क्या वोगा आप में किसी चीज yumकाव कि धिय relate सब्सक्राइब करें लेकिन जबरदस्ती करा जा रहा है तो गुस्षे से लाल हो जाती है तो जब लाल हो जाती है तो जितना ज्यादा जब दिखने को मिलती है अब बात जी जाती कि जो रुकावट है किसमी मेजर करते हैं यही कॉशन है आपका किसमी मेजर करते हैं शरी देख लेते हैं इसके सब्सक्राइब पास्क्राइब अब्सक्राइब और जिस्टंस आपके पास हो जाएगा हो जाएगा हो हूं है और चिंश्टंस का बहुत बड़ा रोल है वी इकल आए आज बहुत प्ता इसको याद रखेगा क्योंकि इसको पुछ आजा सकता है तो ऑप्शन इस वोल्टेज बात करो तो यह पोटेंशिल डिफ्रेंस को होता है शौट में पीडी लिखते हैं कि वाट यह पावर का आगया थी पास्कल यह एर प्रेशर अट्मोस्फिरिक प्रेशर पास्कल प्रेशर का है नोट अट्मोस्फिरि प्रेशर करी बट पास्कल जो जी प्रेशर के लिए होता है किसके लिए होता है जी प्रेशर कितना प्रेशर लग रहा तो उसको हम पास्कल में मिजर करते हैं किसम मिजर करते हैं जी पास्कल में पास्कल जो होता है यह क्या होता है तो नाव्ट नाव्ट इस वाट इस लो एक यह बात करें तो ऑप्षण एपके पास आगए यू और ऑप्षण आगए आगए अगे पास सिर्ट विश्टी तो इसका जो राइट आपके पास हो जाएगा अगे वह जो है आगे बढ़ते हैं एक स्क्राइब इसका मास जाद करना पड़ेगा अल्बूस डबल डबल होता है लेकिन 12-22.something होता है तो इसलिए हम क्या करते हैं इसकी वैल्यू को जादतर 23 भी काउंट कर देते हैं इसका जो आंसर हो जाएका 23 आप्शन में दिया है 11 12 13 23 बार यूर ऑप्शन दी इस करेक्ट आंसर यह गाई आगे बढ़ते हैं नास कॉच्छन इस विच्छ फॉल्ओं इस इन इस इन वे से कौन सा एस्ड़ है ने सी एंच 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 इन वे से कौन सा एसड़ है तो इसमें लिखा है ने सी है यह तो हल्ट है थी ज्ल हेखा ही तो रहते हिस श्वासे लगरी हुस्य पॉट सिटी है वह किसमें मेक्सिमूम होती है तो पानी ने किसमें maximum density होती है तो पानी की जो maximum density है वो होती है option A दिया है 4 degree centigrade, option B 0 degree centigrade, option C 100 degree centigrade and option D is minus 273 centigrade density of water is maximum at, किस पे होती है उसको याद किये है, 4 degree centigrade पर, यहां पर degree आएगा, degree लिखा नहीं है तो फिलिएगा, 4 degree centigrade इसका राड आप सर्वाफ का पूचाएगा, ठीक है चले बढ़ते हैं आगे next question, next question is who gave the laws of motion, तो motion के laws किस ने दिये थे यह बहुत असान है क्योंकि हमने भी laws of motion पढ़ा है, जिसमें first law, second law, third law पढ़ा है, so, किस ने laws दिये थे, यह Newton ने दिये थे, option में दिखे, Newton, Einstein, Hansley and Achimedes, but option A is correct Newton, Newton के तीन law है guys, first law, law of Russia भी बोलते हैं, first law को हम बोलते हैं, law of Russia, ठीक है guys, second law, F is equal to ma, mass and acceleration and third law, to every action there is equal and opposite reaction, 3 last हैं, इसके कुल में आके, Newton जी ने तीन ला दिये थे, इसको तक, चलिए आगे बढ़ते हैं, next question is, which gas is required to live, हमें जिन्दा रहने के लिए किस gas की अविशकता होती है, option A is methane, option B is nitrogen, option C is oxygen and option D is helium, जी आगे बढ़ते हैं, question number 14 जो है, वो आपके पास आता है, human body is caused by dash efficiency, जो जो है, human body के अंदर किस deficiency का कारण होता है, इसमें body के mass का बढ़ जाता है, जिसे throat कहीं के बहुत बड़े-बड़े हो जाते हैं, जेसे गेंगा- अनकले के नीचे ऐसे कैंगा asak, जैसको के इंदी में बोलते हैं। वह हो जाता है, घॉकिस की कमई के कारण होता है, प्यात, इसका option दिया कपर की कमी के干रण, आयका एय क्या कमी करण, इप्न की कमी के करण, जॉकिजन की करण, और option C is correct, जब आयोडी की कमी होती है तुसके करण हमको क्यांगा रोग कायोटर जो है वो हो जाता है क्यांगा रोग दिखने को मिलता है option D is correct तभी कहते हैं कि जो नमक है वो हमको आयोडी यूप नमक जो है वो खाना चाहिए ठीक है जी चलिए आगे बढ़ते हैं next question is and the last question of today sorry guys so next question is decibel is the unit of your decibel है यह किसका unit है decibel जो है किसका unit है decibel है decibel है किसका unit है decibel है decibel है decibel is the unit of so option A is speed of light option B is option B is sound intensity option C is electricity option D is energy उनक चैशे डिये decibel है ना यह Сअंड इंतकी का होते है किटने decibel की सुन सकते है इसलिए किसका unit होता है sound intensity तो यह थ paso 15 questions ठोड़ने घुटिझ फिलिए आज के 15 questions ठीक है गई और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए कि आप लोगों के साथ के साथ ही और इस चैनल को ब्रोक ना जाते हैं वड़ेजिए और फ्लीज अपने वैलिवल क्मेंट्स हमको जुरूर दीजिए कि इस वीडियो में क्या अच्छा लगा और हम इसको और किस तरीके से बैतर बना सक होते हैं ताकि हम इसमें और कुछ बदला करके और खथे से करते हैं तो नेक्स्ट इसका पार्ट है उसमें हम मैंतेमेडिस के कुछ पॉस्टन को डिए हैं और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो वे तिल देन गड़ बाए जैखे